टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इंडिया ने जीत हासिल की है और इस जीत को हासिल करने के बाद अब जो इंडिया की टीम है वो भारत वापस लौट आई है। इस वक्त ये तस्वीर आप देख सकते हैं, ये कानपुर शहर की है। दरअसल वर्ल्ड कप में खेलने वाले खिलाड़ियों में कानपुर के एक दिग्गज खिलाड़ी कुलदीप यादव भी शिरकत कर रहे थे। उनका भी परफॉर्मेंस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में शानदार रहा और अब कानपुर के रहने वाले कुलदीप यादव को प्रेरणा स्रोत मानने वाले ये तमाम प्लेयर्स हैं जिन्होंने कुलदीप को इसी ग्राउंड में खेलते हुए देखा है और आज कुलदीप cricket की दुनिया में शिखर पर पहुंच चुके हैं और बहुत से यहाँ पर प्लेयर्स हैं जो उन्हें अपना प्रेरणा स्रोत मान रहे हैं। हम इन तमाम लोगों से बात करेंगे कि टी ट्वेंटी मैच जीतने के बाद अब जो खुशी है वो इनके दिल में कैसी है और ये क्या सोच रहे हैं। क्या नाम है आपका?
अनमोल पांडे नाम है।
अनमोल, ये बताइए कि कुलदीप यादव टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में शिरकत की उन्होंने और इसी ग्राउंड पे कुलदीप खेले भी हैं, कानपुर के रहने वाले हैं, तो कैसा महसूस करते हैं आप लोग उनको?
बहुत अच्छा फील होता है और काफ़ी मतलब हम लोग का जो मॉरल है काफ़ी अप अप हो गया है इस टाइम पे जब से इंडिया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीत के आई है और उस जीत में इसी ग्राउंड से हम लोगों के बीच के कुलदीप यादव भी शामिल हैं और इसका पूरा श्रेय हमारे जो कोच हैं श्री कपिल पांडे जी को जाता है।
अच्छा, अगर हम बात करें तो कुलदीप की जो शुरुआत है वो इसी ग्राउंड से बताई जाती है। इस ग्राउंड का नाम क्या है और क्या इसका इतिहास रहा है?
इस ग्राउंड का नाम है रोवर्स क्लब नाम है इस ग्राउंड को जाना जाता है इस नाम से और जब कुलदीप भाई आए थे तो वो 2004 में यहाँ पे आए थे और 2004 से जब भी कभी भी वो बाहर जाते हैं और जब भी लौट कर आते हैं तो इसी ग्राउंड पे वो प्रैक्टिस करते हैं हमेशा। और काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को मिलती है और इसी ग्राउंड से काफ़ी बच्चे भी स्टेट के लिए खेल रहे हैं। हर साल पाँच छः लड़के सेलेक्ट होते हैं इसी ग्राउंड से। तो बहुत अच्छा प्राउड फील होता है कि हमारे ग्राउंड से इस समय दो करंट में इंटरनेशनल प्लेयर हैं, एक कुलदीप यादव जी हैं और दूसरा अर्चना देवी है, एक लड़की अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप खेल के आई थी अभी।
अच्छा, तो देखिए तमाम तरीके की बातें इन्होंने बताई कुलदीप यादव से जुड़ी हुई। आ, क्या नाम है आपका?
नूरैन अली।
तो ये बताइए कि कुलदीप को आपने इस ग्राउंड पे खेलते हुए कई बार देखा होगा, आप लोग के लिए प्रेरणा स्रोत भी हैं, तो अब टी ट्वेंटी जीत चुकी है इंडिया, तो वो घर वापसी भी करेंगे क्योंकि इंडिया वो आ चुके हैं, तो अब कैसा महसूस कर रहे हैं, कानपुर के लिए कैसा है और खासकर आप लोगों के लिए कैसा है?
हम लोग के लिए बहुत प्राउड की बात है कि वर्ल्ड कप जीत के आ रहा है और कानपुर इस ग्राउंड के ही सबसे बड़ी हम लोग के लिए प्राउड की बात है कि इस ग्राउंड के ही हैं। और जब भी किसी टूर पे जाते हैं या आते हैं तो हम लोग को हमेशा वो बातें शेयर करते हैं जो कि ऊपर cricket में चल रही है।
कि कैसे बॉलिंग करना है, कैसे बैटिंग करना है। तो हर तरह की बातें वो हम लोग से बताते रहते हैं कि कैसे करना, आगे कैसे करना, पीछे कैसे खेलना है, तो वो सब बताते रहते हैं। और हम लोग के लिए बहुत प्राउड की बात है, हमारे लिए क्या पूरे देश के लिए प्राउड की बात है कि इंडिया वर्ल्ड कप जीती है।
अच्छा, cricket में तमाम उतार चढ़ाव भी रहते हैं, तमाम स्ट्रगल भी होता है, लोग सालों खेलते हैं लेकिन उन्हें मंजिल नहीं मिल पाती, लेकिन कानपुर के कुलदीप को ये मंजिल मिली है, तो क्या लगता है आप लोग भी उस मुकाम पर पहुंचना चाहते हैं? किस तरीके का स्ट्रगल आप लोग भी कर रहे हैं?
उम्मीद है कि पहुंचना चाहते हैं, सभी लोग खेलना चाहते हैं और जितने भी प्लेयर होते हैं सबकी यही एक ड्रीम रहता है कि इंडिया के लिए खेले, तो इसलिए सब हार्डवर्क करते हैं। आज भी देखो मौसम आप देख सकते हैं कैसा है, लेकिन आज भी लोग मेहनत करने आए हैं ग्राउंड पे।
तो देखिए कुलदीप की तरह एक बड़ा मुकाम हासिल करना चाहते हैं और यहाँ पर जितने भी लोग हैं आप देख सकते हैं जूनियर प्लेयर्स भी हैं जो यहाँ पर प्रैक्टिस कर रहे हैं पीछे की साइड पर, और यहाँ पे ये तमाम प्लेयर्स और भी मौजूद हैं जो प्रैक्टिस कर रहे हैं और सबका एक सपना है कि राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों में इन्हें भी खेलने का मौका मिले। कुछ गर्ल्स हैं यहाँ पर, उनसे ही बात कर लेंगे। बेटा क्या नाम है आपका?
कशिश।
कशिश, ये बताइए कि कुलदीप को जानती हैं?
यस। हाँ।
यहाँ इस ग्राउंड में देखा है खेलते हुए?
हाँ।
तो कैसा, मतलब आप क्या बनना चाहते हैं, किस तरीके से उन्हें देखकर आगे बढ़ रही हैं?
उनकी बॉलिंग मुझे बहुत पसंद है, मतलब कि अगर ये रहता है ना कि अगर मैचेस वगैरह में विकेट्स नहीं मिल रहे होते, अगर कुलदीप भैया को लगाया जाता है तो विकेट्स मिलते हैं उनको, उनकी बॉलिंग देख के मैं बहुत इंस्पायर होती हूँ।
अच्छा, बॉलिंग से इंस्पायर हैं। अच्छा, बेसिकली आप जो प्रैक्टिस करती हैं वो किस चीज़ की ज़्यादा करती हैं?
बैट्समैन।
बैट्समैन की, मतलब कुलदीप की बॉलिंग से इंस्पायर हैं लेकिन बैट, बैट, बैटिंग करती हैं।
यस।
तो देखिए ये गर्ल्स प्लेयर हैं, ये भी कुलदीप को ही देख के आगे बढ़ रहे हैं। सभी लोग कुछ ना कुछ सीखना चाह रहे हैं और भी कुछ लोग हैं उनसे बात कर लेंगे। क्या नाम है आपका?
देवाशीष श्रीवास्तव।
श्रीवास्तव जी, ये बताइए कि कितने टाइम से प्रैक्टिस कर रहे हैं?
मैं छः साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ यहाँ पे।
कुलदीप को कितने बार इस ग्राउंड पे खेलते देखा है?
कुलदीप भाई को बहुत बार देखा है, जब भी टीम में टीम के कोई मैच नहीं होते तो वो यहीं पे प्रैक्टिस करते हैं, मैच खेलते हैं हम लोग के साथ और बहुत कुछ सिखाते हैं जो चीज़ें।
अच्छा, एडवाइस की अगर हम बात करें तो खेल को लेकर किस तरीके की एडवाइस वो अक्सर दिया करते थे आप लोगों को?
वो हमेशा यही बोलते हैं कि पॉजिटिव रहना है गेम को लेके, कभी परफॉर्म होता है कभी नहीं होता है, लेकिन हमेशा पॉजिटिव रहने को कहते हैं।
तो देखिए कुलदीप कहीं ना कहीं जब बाहर खेलते हैं तो भी प्लेयर्स के लिए प्रेरणा स्रोत बने रहते हैं और जब वापस अपने घर कानपुर आते हैं तो इस ग्राउंड में ज़रूर आते हैं। एक बार हम आपको इस ग्राउंड की तस्वीर ज़रूर दिखाना चाहेंगे। रोवर्स ग्राउंड है ये और इसी ग्राउंड से कुलदीप यादव ने अपनी शुरुआत की थी। इसी ग्राउंड पर उन्होंने खेलना शुरू किया था और खेलते खेलते cricket की दुनिया के एक नामचीन शख्सियत में शुमार हो गए। और भी लोग हैं, उनसे बात कर लेंगे। एक चीज़ और बताइए, कुलदीप अब भारत आ गए हैं और बहुत जल्द अब अपने घर भी आएंगे, तो किस तरीके की तैयारियां हैं, किस तरीके से उनका स्वागत होगा इस बार?
वो आपको अभी नहीं बता सकते क्योंकि कुछ चीज़ें सरप्राइज़ रखी जाती हैं। तो इतना बड़ा माहौल है वर्ल्ड कप जीतने के बाद और कानपुर से कुलदीप यादव का बहुत ही बड़ा योगदान रहा है। हालांकि फाइनल में विकेट नहीं ले पाए, लेकिन चार मैचों में जो दस विकेट लिए थे उससे टीम में जोश है और हमें इंतज़ार है उनका कि कुलदीप भाई जल्दी आए कानपुर।
तो देखिए, कुलदीप यादव के कानपुर आने का इन सभी प्लेयर्स को इंतजार है और जो तैयारियां हैं उनके स्वागत को लेकर उसके लिए भी सब तैयार हैं। हालांकि अभी तैयारियों के बारे में बताया नहीं है, लेकिन इनकी जो उत्साह है इनका जो कुलदीप यादव की को लेकर, इंडिया की टीम की जीत को लेकर, वो इस बात को जरूर दर्शा रहा है कि कुलदीप यादव के जब घर वापसी होगी, वो कानपुर अपने घर वापस आएंगे तो इस ग्राउंड में भी उनका स्वागत किया जाएगा और इसके साथ ही उनके घर पर भी जोरदार स्वागत होगा। कानपुर से वीडियो जर्नलिस्ट शारिक खान के साथ विकास धीमान, ABPLIVE.